तो आज में बनाने वाली हूँ अपना होटल का होम टूर देने वाली हूँ तो यहां पर है लिफ्ट हम लिफ्ट से चाटके जाते हैं लिफ्ट ऐसा है यह देखिए चारो तरफ ठाने पीने की चीजे क्या देखिए कमानल चाहे टाइमिंग क्या है 11 30 एम टू 2 30 पीम क्या है यह की चीज का है यह बाइद पूल पूल कहा है इसका पता कहना पुड़ेगा पूल बहुत मॉस्ट है यह है एरिया यहां है ट्रेवल डेस्क यह श्टेयर है न यह तो गैद मैं यहां सबाष ओबर कर रही हूंती यह है जो विजर सब्सक्राइब होता है अब आज के हां बैठ सकते हो वेड कर सकते हो आगे भी सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि आपको क्या होता है ना कि होटल के डारेक्ट इंटर करना है इंटर वह मैं दिखाऊंगी कि बहुत जादे तगड़ा सेफटी का बेस्ता है और यहां पर अगर चेक आउट कर रहे होते हैं यहां पर बैठ सकते हो अगर आप चेकिंग करने के लिए तो आगे है वहां के यहां में पीछह तक पूल कहां है तो बताय ते पीछह आरा है तो दोर के जाने लगा बड़ पूल का ताइमिंग है ना 10 30 लो फुरी संदर लग रहा था बहुत अछे लिए और यह जो हैना मने प्लैंटस थ्याइग भी है और नीचे से पी है और बाकि यह सब तो इतना अच्छा लोग आ रहाता है और यह जो होटल के अंदर जब हम चेकाउट का निकले जाएं बैठते हैं वहाँ पे ग्लास दिया है और उसका भीवाता है यह पैसे भी बहुत अच्छा लगता है यहां हम वापस जा रहे हैं क्योंकि पूल का भी टाइम नहीं होता और हमें करना था ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट को जो टाइमिंग था टेन ओ क्लोक है यहां पर अगर आपका भी वीजिट करते हैं तो टेन ओ क्लोक पर ब्रेकफास्ट खतम हो जाता है आप पूरी चीज़ तो ब्रेक्वस्ट करने याए थे इतनो अच्छो इतनी वरायटे थे न मैं तो कन्फीज होगे कि क्या खाएं क्या निकाएं इतना अच्छे से डेकोरेशन भी हुआ था ये देखिए पूरी और यहां पर अरादी को अरादी ने खाया था अपना पेनके को मिला था अफ़के डोनेट्स यही और सारे मैं ऐसा नहीं कि अरादी सारे बच्ची वही सब खा रहे थे और मुझे सबसे अच्छा लगा पूरी और सब्जी इसकी मतब टेश्ट के तो लाजवाब था हर चीज़ का टेश्ट बहुत ही मस्त था और सच में मैंने उस दिना बहुत ढूंश ढूंश की प्रेकफास्ट किया था ऐसे लग रहा था पेट तो भर गया लिके मन नहीं बह प्रेश्ट इतना अच्छा था और इवरितिंग मतब क्या बता हूं तो यह देखे यह यह खाने के बाद मैंने पूरी सब्जी लिया था इसके बाद मैंने यह लिया या रादे तो बस डोनाट और यह अशब खाक के पेट भा लिया था और कुछ खास नहीं खाया था थोड इसलिए साइद पहला होटेल ऐसा था जिसमें मैंने ब्रेकफाश्ट मतब बहुत अच्छ थे किया अधवाज मैं थोड़ा से ब्रेकफाश्ट गर के उठ जाती हूं आइसा नहीं गोवा का भी अच्छा था था गोवा में भी अच्छा था यहां बहुत ही यूनिता यह है सेक्षन जिसमें फ्रूट्स और थे यहां पर यह नॉन्वेज इधर है बॉयल्ड जो भी चिकन था और पता है हर जगह ना स्लिप जो भी एवराइटी थी उसके बाद यह लिखा हूँ था कि कितनी कैलरी किया है तो आप कितनी कैलरी आपको एक दिमें लेना है उसके और इसी स्पेस की बात करें थी यह ग्लास के उधर जो ग्रेन रही थी नहीं वह उसका विव आता है तो सच में गजब गजब दे रहा था बहुत अच्छा लग रहा था तो यहां पर सोफा है चेक आउट के बाद आप आराम से बैठ सकते हो और यह दो आपर हम आते हैं तो हमारे रूम के चश्ट बगल में क्लिक पूरा जो वह ग्लास से है क्योंकि आपको बीच का विऊ देखने को मिलेगा तो यहां से भी विऊ देखने को मिलता है यहां पर का सब्सक्राइब तो यहां पर आप देखा हुआ है यहां का यह बहुत बड़ा नहीं था बड़ डिप था उसमें डिफ्रेंट जो फीट है ना टू फीट फो फीट एंड सिक्स फीट था सेम पूल में तो अगर किन्फीजन हो तो प्राब्लम होती बड़े-बड़ लोग भी बीच में ही जो मिड एरिया था स्विमिंग पूल का वहीं पर स्विमिंग कर रहे थे अपना रिलेक्स मोड में लोग अभि आके कर रहे थे क्योंके और 10.30 से था तो मौनिंग में आने को कोई मतलब नहीं था और यहां पर हम लोग मैंने आराद को कॉस्ट्यूम रहा था यहां पर चेंजिंग यह जो देख है यह तो रेस्टोरेंट है और इवनिंग में लोग यहां पर आके अपना जो भी डीनर अगरा करते होंगे क्योंके हम बाहर किये थे अपने पता हुई यह जो दीख रहा है रेड रेड यहां पर चेंजिंग डूम है शावर लेने के लिए है और हम कॉस्ट्म लाए थे रात क दिख रहे हैं वाइट रहा है तो इस इन न अपना गलास दय दिया तो ठीक है आराध ने श्विमिंग कर लिया था क्योंकि मैं कोस्ट्यूम तो अपने नहीं लेकि आए थी क्योंकि और नॉर्मली पूल में हम नहीं उतरते हैं मेरा मंद तो अचल आपने नहीं लेख यह य करना है और यहां पर टू फीट है इसके मिड में जाएंगा फ़ूर फीट और उस साइड से मतब इंड आस दफूल बना लिया तो यहां पर अब वीडियो के आगे आप लोग कंटीनु बने रही हैगा जो बीच है ना जश्ट इसके बगल में है तो भी मैं दिखाने वाली हो करता लोग देखा करणा करता है जबना स्नकाइब गगलो ओर की दूब्सके पाली करता हैं तो घाली हुआ पाली है मैडम जी यहां पर कि दो को जी खो को जी खिस हो दुखिए टाथ भाज। बढे जाऊ हो कि बटें से दो बाचा तानने को जाँ हुआँए रधन. की दो जम होदि ना भूर्च अजय दो अधिलिव अ इनुड़रा है ना इसे अधिल कीड़र पर बाम के अधिल से कुछ नहीं है तो एक बड़ा से फाउंटर है फिर गड़पती जी है उसके साइड में आपको जो भी लगे जो चिक होने के बाद बाहर निकलता है फिर वहां से रूम में जाता है यह बड़ा से मिरर लगा हुआ था और फिल में दिखाती हूं आगे एक असलें भी था उस पर भी अप जा सक करते हूं और यह सब इन्हों के बोर्ड थे यह होटल कहां कहां मॉंबई में है और अधर सीटी में कहां है यह पुदा इसका डीटेल था यह मैंने लिया था फिर आगे हम आते हैं यह सेलें है शैलोन है सेलोन पर अब कुछ भी अपना जो भी काम जो भी है मुझे नहीं पत को चेकिंग करना है यहीं पर चेकिंग का है अधर एक अच्छा सा पैंटिंग लगा हुआ है यह पैंटिंग है जो बीच की थीम पर बना है यहां पर एक मंडाला रिजाइन है जिनको सेंटर में उसके ऊपर पर पैसा ही एक सिलिंग लाइट है यह इतना ही है और गाज यहा गए थे चक आउट करने तो यहां का वीडियो मुझे बनवाना था यह पता नि condemned हो रुदर पफिंड और बेटा था जिसced question यहां पर प्यानो भी रखा हुआ है और जो रिस्टोरेंट है उसके जश्ट फ्रेंट पर है यह जो विजिटर्स प्लेस है उसके सामने यहां पर नीज पेपर वगड़ा था टीवी लगी हुई थी क्योंकि लोग बोरों के बैटने में कितना थाइम थाइम तो लगी जाता है पस यही सब कुछ था यहां कभी मुझे काफ़ अच्छा लग रहा था तो यहां मैंने बहुत सारे फोटो अगरे क्लिक कराए थे जो मैं थोड़ी दिन में लगाने नहीं यही हमारा लगेश था क्योंकि सडेनली हमरो प्रोग्राम मुंबई का बना था बस रात में अपने इंजॉयर कर रहा है अरादे ने जूस वगरे भी पिया था और इंजूस और बस ब्लॉग कैसा लगा ब्लॉग अच्छा लगा वपा तो लाइक जरूर करिए लाइक करने माफ लोग बहुत गंजूसी करते हैं और यहां पर देखिए भी लब भी आ गया है अरादे अपने जूस बिराया तो मैं बोल रही थी कि आप लोग बहुत गंजूसी करते हैं सबस्क्राइब और लाइक कर दिया करिये जिस क्यूंकि उसे हमें क्या मिलता है मोटिवेशन मिलता है वैसे भी यह मेरा बहुत ही फ्यूर्ट काम है ब्लॉगिंग करना इसलिए मैं करती मुझे अच्छा लगता है क्योंकि क्या होती है चीज़े अपने लिए भी सेफ रहती हैं और आप लोगों को फ़ी हल्प मिलता है अगर आप जूर बीश पर जाएना तो यह अगर आपको इस बजट में लेना है तो यह ले सकते हैं यह होट बहुत अच्छा है सेफटी के र जार गार्ड से रहते हैं अनले तो परिशान था क्योंकि बाहर जर्ट आने के बहुत गर्मी लग रही थी और अंदर तो पूरा सेंटर लेशी है तो यह मैं पहले बता दूं कि यह फाइफ इश्टा होटल है इसका रूम का अप्रॉक्स आपको 15,000 आपको आएगा वन हम लोग वेट कर रहे थे और अराद बुराता फिश्व लो अंदर चलते हैं फिर हमने का फिर बाहर आना पड़ेगा थोड़ाई वेट करने के बाद गाड़ी आ गई थी बस यह यह जश्ट यह ज़ू के पगल में है ज़ू बीच है जश्ट इसका वाल और ज़ू बीच द बड़ बाद में हमें पता चला कि उधर हम लोग स्विम्यपूर से काफी जल्दी पहुंच सकते थे तो जो पता नहीं था जिसकी वज़ज़ से हम लोग लेट वा यहां गाड़े में हम पैट गया और हम गए थे अक्षे कुमार का घर देखने जो दूर से ही देखा हम तो देखने पाए थे जिसके बाजू में था अक्षे कुमार का तो उसका मैं आइडेंटिफाई तो बिल्कुल नहीं कर पाऊंगी कौन सा वाला था बहुत जादे मैंने नहीं बनाए ओके थेंक्यू पसंदाए तो लाइक और सब्सक्राइब करिए थेंक्यू थेंक्स होटल है फाइफ इस्टा होटल है जस्ट जुगू बीच के पर है तो अगर आपको जुगू बीच पर जाना है तो यह होटल बहुत अच्छा रहेगा अगर बजट अगर आप इस बजट में होटल देख रहे हैं जैसे मैंने बताए एक 15,000 तक आप लोगों को आ जाएगा ओन नाइट का थैंक्यू